Hello Friends, APNA KITCHEN me aapka swagat hai. आज मैं अंडा करी बनाने का बहुत ही आसान तरीका बताने वाली हूँ और इतना ज़्यादा टेस्टी बनेगा ना कि सब लोग तारीफ़ करेंगे और उंगलियाँ चाट चाट करके खाएंगे। बनाने का तरीका मैं बिल्कुल आसान बताऊंगी, तो फ्रेंड्स वीडियो पूरा देखिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं पाँच उबले हुए अंडे ली हूँ और चार मीडियम साइज़ का प्याज। प्याज को देखिए इस तरह से कट कर ली हूँ, एकदम पतला पतला लंबा लंबा। अब अंडे को हम लोग एक एक करके हाथों में लेंगे और कांटे वाले चम्मच की हेल्प से इस तरह से होल कर लेंगे। इससे क्या होगा, हम लोग अंडे जब फ्राई करेंगे तो अंडे फटेंगे नहीं और मसाले भी अच्छे से अंदर तक चले जाएंगे। तो इस तरह से सारे अंडों में हम लोग कांटे वाले चम्मच की हेल्प से होल कर लेंगे। अब चलिए मसाले तैयार कर लेते हैं। मिक्सर ग्राइंडर के जार में हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च, दो छोटी इलायची, दो लौंग, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, चार हरी मिर्च, एक चम्मच कटे हुए अदरक के टुकड़े, बारह से पंद्रह छीली हुई लहसुन की कलियां और एक मीडियम साइज़ का मोटा कटा हुआ टमाटर। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और मसालों को पीस करके एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले पीस चुके हैं और बिल्कुल स्मूथ पेस्ट तैयार है। अब चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे और गैस ऑन कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम उसमें ऐड करेंगे उबले हुए अंडे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे। अब हम अंडों को मीडियम टू लो फ्लेम पर इस तरह से देखिए उलट पलट करते हुए डीप गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अंडे बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम इनको एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब उसी बचे हुए तेल में हम ऐड करेंगे एक तेज़पत्ता तोड़ करके और कटी हुई प्याज। अब हम प्याज को मीडियम टू हाई फ्लेम पर डीप गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। और फ्राई करते समय देखिए इस तरह से बार बार चलाते रहेंगे, तो ऐसे ही ना छोड़ दें, नहीं तो नीचे प्याज एक ही तरफ से जल जाएंगे। तो बार बार चलाते हुए प्याज को फ्राई करें। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे पीसे हुए मसाले जो हम लोग पीस करके रखे थे और मिक्सर ग्राइंडर के जार में थोड़ा सा पानी डाल करके धो लेंगे और डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। और ध्यान रखिए फ्रेंड्स, हम लोग मसालों में भी हरी मिर्च पीसे थे। अब इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम मसालों को ढक करके मीडियम टू लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक पकने देंगे और बीच बीच में ढक्कन हटा हटा करके मसालों को चलाते भी रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाएँगे और आप देख सकते हैं मसाले बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। तो एक बार और हम इस तरह से चला लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए अंडे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच चिकन मसाला पाउडर और साथ ही में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों के साथ अंडों को भी पाँच मिनट तक और भूनेंगे लो फ्लेम पर। और देखिए इस तरह से बार बार चलाते रहेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसालों के साथ अंडे भी बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं, भुन चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू लो रखेंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम ढक्कन लगा करके मीडियम टू लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे और बीच बीच में ढक्कन हटा हटा करके एक दो बार चला भी लेंगे। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाएँगे और आप देख सकते हैं फ्रेंड, अंडा करी का कलर कितना अच्छा आया है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती और धनिया की पत्ती को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए ना, बहुत ही कम समय में हमारा टेस्टी एंड डिलीशियस अंडा करी बन के रेडी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स प्लीज़ इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें, बहुत ही टेस्टी बनेगा और बहुत ही झटपट से बन जाएगा और सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो ऐसी ही टेस्टी एंड डिलीशियस रेसिपी देखने और सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।